स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल में। मेरा नाम PANKAJ JAISWAL है और हम लोग इस समय कक्षा 12 की क्लास ट्वेल्थ की जो बुक है उसका फर्स्ट चैप्टर स्टडी कर रहे हैं, ठोस अवस्था। ठोस अवस्था में हम लोगों ने अभी तक 5 वीडियो, अ, रिकॉर्ड किए हैं जिसको आपने देखा होगा। तो पिछली क्लास में, पिछली च-, जो वीडियो है उसमें हम लोग ये डिस्कशन कर रहे थे, ये चर्चा कर रहे थे कि निविड संकुलन क्या होता है, समन्वय संख्या क्या होती है, रिक्तियाँ क्या होती हैं। तो संकुलन, स-, निविड संकुलन हमने आपको एक विमी बताया था कि एक विमी निविड संकुलन में हम लोग गोलकों को, जो अवयवी कण है उनको गोलक मान के, ठोस गोलक मान के चलते हैं, तो गोलकों को एक पंक्ति में व्यवस्थित करते हैं, है ना, एक पंक्ति में व्यवस्थित करते हैं, है ना, एक के बगल में एक, तो एक अक्ष का ही प्रयोग होता है, उसमें समन्वय संख्या होती है एक दो। उसके बाद उससे द्विविमी बनाते हैं, तो एक पंक्ति बनाई है, एक पंक्ति के सामने दूसरी पंक्ति, दूसरी पंक्ति के सामने तीसरी पंक्ति, तीसरी पंक्ति के सामने चौथी पंक्ति, इस तरह से एक परत संरचना बनाते हैं, बना देते हैं। तो जो परत संरचना बनाते हैं उसमें दो प्रकार के अक्षों का प्रयोग होता है, जिसे हम कहते हैं द्विविमीय निविड संकुलन। द्विविमीय निविड संकुलन आपको दो प्रकार के प्राप्त होते हैं। किस तरह से मैंने बताया था कि पंक्ति के सामने जब पंक्तियों को हम रखते हैं तो अगर इस बात इस तरह से हम पंक्तियों को रखें कि गोलक एक दूसरे के आमने सामने आए, मतलब सारे गोलक एक लाइन में आए, तो उसे कहते हैं द्विविमीय वर्ग निविड संकुलन। द्विविमीय वर्ग निविड संकुलन, उसकी समन्वय संख्या होती है 4। और दूसरी, अगर प-, एक पंक्ति हमने अरेंज की, एक पंक्ति व्यवस्थित किया, अब दूसरी पंक्ति को जब व्यवस्थ-, व्यवस्थित करने जाएँ तो जो दूसरी पंक्ति के डिप्रेशंस हैं उन डिप्रेशंस में गोलकों को रखें, तो डिप्रेशन में जब गोलकों को रखेंगे तो हमें देखने को मिलता है कि एक अलग तरह की व्यवस्था, एक अलग तरह का अरेंजमेंट प्राप्त होता है, जिसे कहते हैं द्विविमीय षटकोणीय निविड संकुलन। द्विविमीय षटकोणीय निविड संकुलन, और इसकी समन्वय संख्या होती है 6। अब द्विविमीय से जब त्रिविमीय बनाने आएँगे तो द्विविमीय तक हम क्या बना चुके हैं, परत बना चुके हैं। अब जब त्रिविमीय बनाएँगे तो परत के ऊपर परतें लगाते जाएँगे, तो जब परत के ऊपर परतें लगाते जाएँगे तो ऊंचाई में बढ़ता जाएगा, ऊंचाई बढ़ती जाएगी, तो यह कहलाएगा त्रिविमीय निविड संकुलन। त्रिविमीय निविड संकुलन द्विविमीय निविड संकुलन से बनाया जाता है, और द्विविमीय निविड संकुलन में दो तरह की व्यवस्थाएँ हैं, द्विविमीय वर्ग निविड संकुलन और द्विविमीय षटकोणीय निविड संकुलन।
तो द्विविमीय वर्ग निविड संकुलन से हमने जो त्रिविमीय वर्ग निविड संकुलन बनाया था वो व्यवस्था आपके सामने है। इसमें हमने एक परत के ऊपर जब दूसरी परत लगाई तो इस बात का ध्यान रखा कि दूसरी परत के गोलक पहली परत के गोलक के ऊपर आए, इसी तरह तीसरी परत के गोलक दूसरी परत के गोलक के ऊपर आए, मतलब सभी गोलक एक सीध में हो। तो इस तरह से हमको जो त्रिविमीय निविड संकुलन प्राप्त होता है उसे कहते हैं सरल घन जालक या simple cubic lattice, simple cubic unit cell, है ना। इसकी संरचना हमने आपको बनाई थी। ये सामने का जो गोलक आपको दिख रहे हैं पूरे पूरे, ये गोलक आपके सामने पहली परत के हैं और जो पीछे के गोलक दिख रहे हैं ये दूसरी परत के हैं, ये बिल्कुल आमने सामने हैं। तो ये व्यवस्था हम लोगों ने पिछली क्लास तक समझ लिया था। तो ये हमने द्विविमीय वर्ग निविड संकुलन से त्रिविमीय निविड संकुलन बनाया, जिससे हमें मिला सरल घन जालक। अब हम द्विविमीय षटकोणीय निविड संकुलन से त्रिविमीय निविड संकुलन बनाते हैं। चलिए, द्विविमीय षटकोणीय निविड संकुलन से त्रिविमीय निविड संकुलन बनाने की कोशिश करते हैं। बहुत ध्यान से समझिएगा, थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन थोड़ा सा ही कॉम्प्लिकेटेड है। समझने की कोशिश करेंगे तो पूरा समझ में आएगा। हम इसकी पूरी चर्चा करेंगे। चलिए, द्विविमीय षटकोणीय षटकोणीय निविड संकुलन से, द्विविमीय षटकोणीय निविड संकुलन से। तो पहले एक चीज समझ लेते हैं। जब हम द्विविमीय षटकोणीय निविड संकुलन बनाते हैं तो उसमें आपको कुछ गड्ढे दिखाई देंगे, और वो गड्ढे जो दिखाई देंगे वो तीन तीन गोलकों से घिरे होते हैं। कुछ गड्ढे ऊपर की तरफ उन्मुख होते हैं और कुछ गड्ढे नीचे की तरफ उन्मुख होते हैं, लेकिन चाहे ऊपर की तरफ उन्मुख होते हैं चाहे नीचे की तरफ उन्मुख होते हैं, उन वो हमेशा तीन तीन गोलकों से घिरे होते हैं। तो इन गड्ढों को ही हम कहते हैं रिक्तियाँ, अंग्रेजी में कहते हैं वॉइड्स। क्या कहते हैं? वॉइड्स या रिक्तियाँ। क्योंकि ये तीन गोलकों से घिरी हुई रिक्तियाँ हैं इसलिए इसको त्रिकोणीय रिक्तियाँ कहते हैं। तो पहले ये समझ लेते हैं। ये देखिए, जब द्विविमीय निविड, द्विविमीय षटकोणीय, सॉरी षटकोणीय निविड संकुलन में कुछ द्विविमीय षटकोणीय निविड संकुलन में कुछ ऊपर की ओर एवं कुछ नीचे की ओर उन्मुख गड्ढे दिखाई देते हैं, जो तीन तीन गोलकों से गोलकों से घिरे रहते हैं। तीन तीन गोलकों से घिरे रहते हैं। इन गड्ढों को ही, इन गड्ढों को त्रिकोणीय त्रिकोणीय रिक्तियाँ कहते हैं। अंग्रेजी में कहते हैं ट्राईएंगुलर वॉइड्स, त्रिकोणीय रिक्तियाँ कहते हैं। अभी त्रिविमी नहीं बना रहे हैं, अभी द्विविमी में ही समझ रहे हैं। देखिए समझने की कोशिश करते हैं थोड़ा सा। ये देखिए, ये पहली पंक्ति बनाया हमने, थोड़ा सा ध्यानपूर्वक बनाएँगे तो सही से बनेगा, और सही से बनेगा तो अच्छे से स्ट्रक्चर समझ में आएगा। अब इनके डिप्रेशंस में दूसरे प-, दूसरी पंक्ति को, अ, व्यवस्थित करना है। चलिए डिप्रेशंस में व्यवस्थित कर लेते हैं। इनके डिप्रेशंस में तीसरी पंक्ति को व्यवस्थित करना है। ये देखिए, अब इसमें देखिए ये गड्ढे दिख रहे हैं, ये ऊपर की तरफ उन्मुख है, ये ऊपर की तरफ उन्मुख है और ये नीचे की तरफ उन्मुख है। तो जो ऊपर की तरफ उन्मुख है उनको हमने ए नाम दे दिया, इन सबको ए नाम दे दिया, और जो नीचे की तरफ उन्मुख है उनको हमने बी नाम दे दिया।
तो ये ए और बी, ये जो ए है और बी है, इसी को कहते हैं त्रिकोणीय, त्रिकोणीय रिक्तियाँ। अंग्रेजी में कहते हैं ट्राई एंगुलर वॉइड्स, त्रिकोणीय रिक्तियाँ। बनाइए इसको पहले। देखिए अब इन त्रिकोणीय रिक्तियों में भाई देखिए, जब इसके ऊपर दूसरी परत लगाएँगे तो जब हमने इस परत को बनाया था तो ध्यान कीजिए गोलकों को डिप्रेशन में रखा था। कहाँ रखा था? डिप्रेशन में। तो जब ऊपर इस परत के ऊपर दूसरी परत लगाएँगे तो गोलकों को या तो ए वाले रिक्तियों के ऊपर रखेंगे या तो बी वाले रिक्तियों के ऊपर रखेंगे। तो रखना डिप्रेशन में ही है भाई, डिप्रेशन में था तो डिप्रेशन में ही रहेगा, है ना। तो या तो ए के ऊपर, ए के ऊपर रख देंगे तो बी का थोड़ा भाग ढकेगा, और बी के ऊपर रख देंगे तो ए बी पूरा ढक जाएगा और ए का थोड़ा भाग ढकेगा। तो दूसरी परत जब हम व्यवस्थित करते हैं, देखिए जब दूसरी परत को पहली परत पे इस प्रकार बिछाते हैं कि दूसरी परत के गोलक, दूसरी परत के गोलक पहली परत के त्रिकोणीय रिक्तियों के ऊपर आए तो दूसरी परत में, दूसरी परत में पुनः दो नई रिक्तियाँ बन जाती हैं। कैसे? देखिए, समझने की कोशिश करते हैं। इस बार थोड़ा गोलक बड़े बड़े बनाने पड़ेंगे। स्ट्रक्चर ही बनाना है इसमें, स्ट्रक्चर बना के ही समझना पड़ेगा। ये देखिए, पहली पंक्ति बना रहा हूँ मैं, इसके नीचे दूसरी पंक्ति वॉइड्स में बनाएँगे, इसके, इसके ऊपर, इसके नीचे तीसरी पंक्ति। इस तरह कुछ व्यवस्था थी ये। अब हमने इसके ऊपर दूसरी परत बिछाना शुरू किया। दूसरी परत ऐसे कि जो ऊपर की तरफ जो प्रोजेक्टेड थे ट्राइंगुलर वॉइड वो कवर हो जाएँ। इस तरह से बनाएँगे कि ऊपर की तरफ जो प्रोजेक्टेड थे वो ढक जाएँ। कोई एक ही ढक पाएँगे, चाहे ऊपर की तरफ वाले को ढक दें चाहे नीचे की तरफ वालों को ढक दें। ये एक पहला लेयर बना, उसके बाद दूसरा लेयर बनाते हैं। ऊपर की तरफ वाले पूरे ढक जाएँ, नीचे की तरफ वाले थोड़े ढकें।
थोड़ा आगे पीछे हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो देखिए जब दूसरी परत बिछा लिया तो दूसरी परत में दो तरह की रिक्तियां फिर से बन गई। पहली देखिए, पहली परत की जो ऊपर की तरफ उन्मुख वाले, अ, जो रिक्तियां थी, त्रिकोणीय रिक्तियां, वो ढक गई, लेकिन जो नीचे की तरफ उन्मुख थी रिक्तियां नीचे की तरफ, वो पूरी तरह से ढकी नहीं। दूसरे लेयर में उनके ऊपर एक अलग रिक्ति बन गई और एक अलग रिक्ति जो है वो तीसरे टाइप की बिल्कुल अलग बनी। ये देखें, ये इनको नाम हम अगर दे दें सी, सी, और पहली परत की रिक्तियों के ऊपर जो बने हैं उनको नाम दे देते हैं डी। ये देखें डी, ये डी है ना। तो दो रिक्तियां बनी, एक रिक्ति, रिक्तियां सी जिसका नाम है चतुष्फलकीय, चतुष्फलकीय रिक्तियां, और दूसरा रिक्तियां डी जिसका नाम है अष्टफलकीय, अष्टफलकीय रिक्तियां। तो दूसरी परत में दो अलग प्रकार की रिक्तियां बन गई है ना, चतुष्फलकीय रिक्तियां और अष्टफलकीय रिक्तियां। बनाइए इसको पहले। देखिए अब ये फिगर नहीं मिटाएंगे हम लोग, इसी के ऊपर, इसी के आगे समझते चलेंगे। पहले देखिए चतुष्फलकीय रिक्तियां और अष्टफलकीय रिक्तियों के बारे में, है ना, ये थोड़ा सा अलग निकाल के इसको समझ लेते हैं। देखिए चतुष्फलकीय रिक्तियाँ, चतुष्फलकीय रिक्तियाँ, ये जो है पहली परत के गोलक के ऊपर बनती है एवं चार गोलकों से, चार गोलकों से घिरी होती हैं। चार गोलकों से घिरी होती हैं। ये देखिए, ये सी है, वॉइड सी। देखिए, एक नीचे एक ब्लू गोलक है, नीला गोलक है, और इसके ऊपर के दूसरे परत में तीन लाल गोलक हैं, तो चार गोलकों से घिरी हुई है। पहली परत के गोलक के ऊपर बनी है और चार गोलकों से घिरी है, है ना। एक पहली परत का एवं तीन दूसरी परत की चार गोलकों से घिरी होती हैं। समझ आई बात कि पहली परत से एक गोलक, पहली परत में एक गोलक उसी के ऊपर बनना है और दूसरी परत में तीन गोलक, है ना। ये देखने में कुछ ऐसी दिखाई देंगी। ये देखिए, ये पहली परत का गोलक, पहली परत का गोलक, और दूसरी परत में इसके ऊपर तीन गोलक, इसी के ऊपर तीन गोलक, ये ऐसी, ये रिक्ति जो बनी ये है चतुष्फलकीय, चतुष्फलकीय रिक्ति है। इसको अंग्रेजी में कहते हैं टेट्राहेड्रल वॉइड, टेट्राहेड्रल वॉइड। आया बात समझ में? नोट करिए इसको जल्दी से।
चलिए, अष्टफलकीय रिक्ति, अष्टफलकीय रिक्तियाँ, इसी थोड़ी सी जगह में हम बार-बार लिखेंगे मिटा मिटा के, ये फिगर अभी नहीं मिटाएँगे क्योंकि इस फिगर की हमको जरूरत पड़ेगी अभी आगे। तो देखिए दूसरा, अष्टफलकीय रिक्तियाँ, अष्टफलकीय रिक्तियाँ, अष्टफलकीय रिक्तियाँ पहली परत की त्रिकोणीय रिक्ति के ऊपर बनता है। कहां बनता है, ध्यान सुनिए, पहली परत की त्रिकोणीय रिक्ति के ऊपर बनता है। यह पहली परत की त्रिकोणीय रिक्ति के ऊपर बनती है एवं छह गोलकों, छह गोलकों से घिरी होती है, छह गोलकों से घिरी होती हैं। तीन प्रथम परत के, प्रथम परत के एवं तीन दूसरी परत के, छह गोलकों से घिरी होती हैं। इसको भी बना सकते हैं, देखिए इसको कैसे बनाएँगे। देखिए ये पहली परत के तीन गोलक बना रहा हूँ मैं, पहले पहली परत के तीन गोलक, छोटा बड़ा थोड़ा ध्यान रखिएगा सही से बन जाए। ये पहले परत के तीन गोलक है ना, और फिर दूसरी परत के तीन गोलक, ये पहला गोलक, ये दूसरा गोलक और ये तीसरा गोलक। छह गोलकों से घिरी है। पहली परत के तीन गोलक और दूसरी परत के तीन गोलक, बीच में ये जो खाली जगह बचा इसी को कहते हैं अष्टफलकीय रिक्ति।
ऑक्टाहेड्रल वॉइड अंग्रेजी में कहते हैं, ऑक्टाहेड्रल वॉइड। अब देखिए, किसी भी, किसी भी संरचना में, किसी भी निविड संकुलन में अष्टफलकीय रिक्तियों और चतुष्फलकीय रिक्तियों की संख्या निश्चित होती है कि कितनी अष्टफलकीय रिक्तियाँ होंगी और किसी कितनी चतुष्फलकीय रिक्तियाँ होंगी। देखिए, किसी भी निविड संकुल में, निविड संकुल में, निविड संकुल के अंदर जो परमाणुओं की संख्या होती है, है ना, उसके निविड संकुलन में जो परमाणुओं की संख्या होगी उतनी ही अष्टफलकीय रिक्तियाँ। जैसे ज-, हम मान ले सिंपल क्यूबिक, सा-, सरल घन संरचना, सरल घन यूनिट सेल, तो उसमें एक परमाणु पर यूनिट सेल होता है, तो उसमें एक अष्टफलकीय रिक्ति होगी। एफसीसी ले लें तो उसमें चार होते हैं परमाणु प्रति यूनिट सेल, तो उसमें चार अष्टफलकीय रिक्तियाँ होंगी, है ना। और अगर बॉडी सेंटर बीसीसी ले लें तो उसमें दो परमाणु प्रति यूनिट सेल होता है, तो उसमें दो अष्टफलकीय रिक्तियाँ, अष्टफलकीय रिक्तियाँ बड़ी रिक्तियाँ हैं, चतुष्फलकीय रिक्तियाँ छोटी रिक्तियाँ हैं। तो अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या कितनी होती है? जितने निविड संकुलन में परमाणुओं की संख्या है। और चतुष्फलकीय रिक्तियों की संख्या अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या की दो गुनी होती है। तो देखिए, किसी निविड संकुलन में अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या बराबर निविड संकुलन में, निविड संकुलन में परमाणुओं की संख्या, परमाणुओं की संख्या और चतुष्फलकीय रिक्तियों की संख्या बराबर दो गुणे अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या। जितने अष्टफलकीय रिक्तियाँ हैं उसकी दो गुनी। नोट करिए इसको जल्दी से।
देखिए अब आगे बढ़ते हैं। अब दूसरी परत हमने बिछा ली है। अब दूसरी परत के ऊपर तीसरी परत बिछाने की बारी है। तीसरी परत को अब लगाएँगे। ये ये फिगर हम इसीलिए रफ नहीं कर रहे हैं क्योंकि इसी की सहायता से हम समझेंगे, बार-बार बनाने में टाइम वेस्ट होता है। चलिए अब देखिए दूसरी परत के ऊपर तीसरी परत को उन्हीं रिक्तियों के ऊपर ही रखने हैं, रिक्तियों के ऊपर। अब रिक्तियाँ कौन सी हैं? चतुष्फल की रिक्तियाँ हैं और अष्टफल की रिक्तियाँ हैं। तो तीसरी परत के गोलकों को या तो चतुष्फल की रिक्तियों के ऊपर रखेंगे या तो अष्टफल की रिक्तियों के ऊपर रखेंगे। तो जब तीसरी परत को दूसरी परत पर बिछाते हैं तो दो प्रकार की व्यवस्थाएँ प्राप्त होती हैं। दो प्रकार की व्यवस्थाएँ प्राप्त होती हैं। इसमें पहली प्रकार की व्यवस्था, हम तीसरी परत के को इस प्रकार बिछाएँगे कि तीसरी परत के गोलक चतुष्फल की रिक्तियों को ढक लें, चतुष्फल की रिक्तियों को ढक लें। ध्यान दीजिए, तीसरी परत को इस प्रकार बिछाते हैं कि तीसरी परत के गोलक चतुष्फलकीय रिक्तियों को ढक लें तो देखिए, जरा समझने की कोशिश करिए, तीसरी परत इसके ऊपर बिछाई जाएगी। अब ऐसी बिछाएगी कि ये व्हाइट सी जो रिक्ति सी है ये ढक जाए। तो ये, ये देखिए, ये जो ब्लू वाला है, नीले वाले जो गोलक हैं उसी के ऊपर ही तो बिछाएँगे, तभी तो सी ढकेगा। बोलिए, जो पहली परत है उसी परत के गोलकों के बिल्कुल ऊपर आएगा तीसरी परत, है ना। तो तीसरी परत पहली परत के ठीक ऊपर आएगी। इसी प्रकार चौथी परत दूसरी परत के ठीक ऊपर आएगी। मतलब अगर पहली परत ए है, मान लो परत ए है, दूसरी परत बी है, तो तीसरी परत फिर से ए की जैसी बनेगी तो ए ही कहलाएगी। चौथी परत दू-, दूसरी परत के जैसी होगी तो बी कहलाएगी। तो जो व्यवस्था है, जो अरेंजमेंट है, वो A B A B A B इस तरह की व्यवस्था प्राप्त होती है। और इस तरह की जो निविड संकुलन है, त्रिविमीय निविड संकुलन है, उसको कहते हैं हेक्सागोनल यानी षटकोणीय निविड संकुलन। क्या कहते हैं? षटकोणीय निविड संकुलन। इस प्रकार A B A B A B dash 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 प्रकार की व्यवस्था प्राप्त होगी, जिसे षटकोणीय निविड संकुलन, अंग्रेजी में कहेंगे hexagonal close packing, short form में एचसीपी कहते हैं। तो जो त्रिविमीय निविड संकुलन प्राप्त हुआ वो तो पहला जो प्राप्त हुआ था वो सरल घन लैटिस प्राप्त हुआ, सरल घन जालक प्राप्त हुआ था। दूसरा जो प्राप्त हुआ वो कहलाता है षटकोणीय निविड संकुलन या हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग, जिसे एचसीपी कहते हैं। आया बात समझ में? ये तब हमने जब दूसरी परत में के ऊपर हमने तीसरी परत बिछाई और इस प्रकार बिछाई कि चतुष्फलकीय रिक्तियाँ पूरी तरह से ढक जाएँ। चतुष्फलकीय रिक्तियाँ ढकी हैं, अष्टफलकीय रिक्तियाँ नहीं ढकी हैं। मान लो अष्टफलकीय रिक्तियाँ ढकेंगे तो व्यवस्था दूसरी प्राप्त हो जाएगी, तो उसको बी पॉइंट में डिस्कस करेंगे, पहले इसको नोट करिए। चलिए बी पॉइंट में डिस्कस करते हैं। अब देखिए, अगर मान लीजिए अगर अष्टफल की रिक्तियों को ढकने की कोशिश करें तो देखिए ये डी है, ये अष्टफल की रिक्तियाँ हैं, ये जब ढकेंगे तो जो आपका गोलक बनेगा वो गोलक ना तो पहले लेयर के ऊपर है ना तो दूसरे लेयर के ऊपर है, ना पहली परत के ऊपर ना दूसरी परत के ऊपर, बिल्कुल अलग परत बनेगी। तो पहला परत अगर ए है, दूसरा परत बी है, तो तीसरा परत बिल्कुल अलग होगा, सी है। तो ए बी सी तीनों अलग अलग हो गए। लेकिन जब चौथी परत लगाएँगे तो अब उसको नहीं बना सकते, लेकिन जब चौथी परत लगाएँगे, इसको ध्यान रखिएगा कि इसमें जब चौथी परत लगाएँगे अष्टफल की रिक्तियों को ढकते हुए, तो जो चौथी परत होगी वो पहली परत के ऊपर आएगी, पांचवी परत दूसरी परत के ऊपर आएगी और छठवीं परत तीसरी परत के ऊपर आएगी। मतलब पहली परत ए, दूसरी परत बी, तीसरी परत सी, तो चौथी परत फिर से ए, पांचवी फिर से बी, छठी फिर से सी, तो A B C A B C arrangement प्राप्त होगा। इसे कहते हैं क्यूबिक क्लोज पैकिंग, घनीय निविड संकुलन।
जब तीसरी परत को दूसरी परत पर इस प्रकार बिछाते हैं कि तीसरी परत के गोलक, ये बी है, परत के गोलक अष्टफलकीय रिक्तियों को ढक दें, ढक दें तो तीसरी परत पहली एवं दूसरी परत से अलग होगी, परंतु चौथी, पांचवी एवं छठी परत क्रमशः पहली, दूसरी एवं तीसरी परत के ठीक ऊपर आएगी, ठीक ऊपर आएँगी। अतः A B C A B C dash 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 प्रकार की व्यवस्था प्राप्त होगी, प्राप्त होगी जिसे घनीय निविड संकुलन, घनीय निविड संकुलन cubic close packing, short form में सीसीपी कहते हैं, सीसीपी कहते हैं। समझ में आ गया बात? तो त्रिविमीय निविड संकुलन तीन प्राप्त हुए, सरल घन जालक पहला, दूसरा षटकोणीय निविड संकुलन और तीसरा घनीय निविड संकुलन, घनीय निविड संकुलन। आशा है आप सबको यह बात अच्छे समझ में आ गई होगी, है ना। और आज के वीडियो में इतना ही। हमने निविड संकुलन को अच्छी तरह से समझ लिया है। अब हम यहां पे चर्चा करेंगे कि ये जो सीसीपी लैटिस बना, सीपी यानी घनीय निविड संकुलन प्राप्त हुआ, इससे कौन सा यूनिट सेल हमको मिलेगा, और जो षटकोणीय निविड संकुलन प्राप्त हुआ उससे कौन सा यूनिट सेल, कौन सा एकक कोष्ठिका हमको प्राप्त होगी। तो इस पे चर्चा करेंगे, इनके समन्वय संख्या की चर्चा करेंगे, है ना, और रिक्तियों को कहां पर रखना है किसी यूनिट सेल में, इस विषय पर चर्चा करेंगे और कुछ सूत्र फिर से हम बनाना सीखेंगे। तो ये सारी चीजें अगली क्लास में, तब तक आप इसको बहुत अच्छे से समझिए। हमने इसीलिए दो वीडियो में ये निविड संकुलन समझाया है आपको, ताकि आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आ जाएं। तो समझ में आ गई होंगी, मुझे पूरी उम्मीद है। अगर नहीं समझ में आई तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करिए कि मुझे ये बात समझ में नहीं आई। अगले वीडियो में मैं वो प्रॉब्लम दूर करने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।